हिंदु धार्मिक शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि जब समुद्र मंथन के दौरान अम्रित कलश निकाला था तो देवताओं और दानवों ने इस कलश को लेने की कोशिश की और इस कोशिश में अम्रित की कुछ बूंदे चलक कर धर्ती पर गिर गए और धर्ती पर इस की बूंधे जहां-जहां गिरी वहा वहां गिलोए की उत्पत्ती हुई इसलिए गिलोए को संस्कृत में अम्रता नाम दिया गया है इसके पत्ते पान के पत्ते जैसे डिखाए देते हैं और इसके बहुत सारे फायदे आयुर्वेद में बताये गाए है जो ना केवल आपक को हेल्दी रखते हैं बलकि सुन्दर्ता को निखारने में भी मदद करते हैं आईए जानते हैं गिलोए के फायदों के बारे में अईर्वेद के शोत के अनुसार देखा गया है कि गिलोए के जूस में केल्शियम, प्रोटीन और फास्फोरस जैसे पोशक्तत वो पर्याप्त मात्रा में पाये जाते हैं गिलोए का नियमित इस्तमाल आपको कई तरह की विमारियों से दूर रखने में मदद कर सकता है एक रिसर्च में देखा गया है कि गिलोए का जूस आपके शरीर में इम्मिनुटी बूस्ट करने का भी काम करता है आए विस्तार से जानते हैं गिलोए के जूस के स्वास्थे के साथ साथ सुन्दर्ता से जुड़े फायदों के बारे में गिलोए एक ऐसी जड़ी बूटी मानी जाती है जो इम्मिनुटी बढ़ा कर हमें बिमारियों से दूर रखती है आईरुवेदिक रिसर्च के अनुसार गिलोए के अंदर भरपूर मात्रा में एंटी ऑक्सिडेंट्स होते हैं जो शरीर में मौझूद टॉक्सिंस को बाहर निकालने का काम करते हैं ये अन्टी ऑक्सिडेंट्स रक्त को साफ रखते हैं और बैक्टीरिया से लड़ने में मदद भी करते हैं अस्थमा एक पुरानी फेफडों की बिमारी है जो वायुमार्ग में सूजन के कारण होती है आयुर्वेदिक चिकित्सक अस्थमा से परिशान महिलाओं को डाइट में गिलोए के जूस को शामिल करने का परामर्श देते हैं अस्थमा खासी और नाक के अलरजी जैसे कफ संबंधित विकारों के लिए गिलोए का जूस बहुत अच्छी ओशिद ही साबित हो सकती है अगर आप कप्स या पेट से जूड़ी अन्ने समस्याओं से परिशान हैं तो रोजाना गिलोए के जूस का सिवन करें आईरवेद के अनुसार माना जाता है कि गिलोए का जूस डाइजेस्टिफ सिस्टम को सही तरीके से संचालित करता है और भुजन को पचाने की प्रक्रिया में मदद करता है जिससे आप कब्स और पेट की दूसरी समस्याओं से बचे रह सकते हैं अर्थराइटिस की समस्या में न सिर्फ जोडों में दर्द होता है बलकि अकडन के कारण चलने फिरने में भी परिशानी होती है आईरवेद के अनुसार गिलोए के जूस में एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी आर्थरिटिक गुण पाए जाते हैं जो अर्थराइटिस के लक्षोनों का इलाज करने में मदद कर सकते हैं आमतोर पर अनीमिया आईरण की कमी के करण होता है लेकिन कैंसर ऑटो इम्म्यून रोग संकर्मन और क्रोनिक किडिनी रोगों के कारण भी अनीमिया हो सकता है ऐसी समस्याएं सूजन वाली अनीमिया के रूप में जाने जाती शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं के छोटे जीवनकाल के करण सूजन प्रिवित अनीमिया हो सकती है और साथ ही नई लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में भी दमन हो सकता है जातर भारती महिलाओं में अनीमिया की कमी पाये जाती है इससे उन्हें हर समय ठकान और कमजोरी महसूस होती है गिलोई जूस के सेवन से शरीर में रेड बलड सेल्स की संख्या बढ़ जाती है और अनीमिया से छुटका रा मिलता है आजकल तनाव या स्ट्रेस एक बड़ी समस्या बन चुका है गिलोई के नस का सिवन चिंता, तनाव और डिप्रेशन को दूर करने में मदद करता है अविवेद के शोट के अनुसार गिलोई में एडेप्टो जैने गुणों की उपस्थिती नसों को शांत करने में मदद कर सकती है और तनाव से रहत देने वाले हार्मून्स को बड़ा देती है वास्तम में गिलोई पाउडर का उपियोग स्वभाविग रूप से तनाव और चिंता को कम करने के लिए इस्तमाल की जाने वाली दवाओं में एक सक्रिय घटक के रूप में किया जाता है अगर किसी को बार-बार बुखार आता है तो उसे गिलोई के जूज का सिवन करना चाहिए गिलोई हर तरहां की बुखार से लेड़ने में मदद कर सकता है एंटी-पायरेटिक गुण के कारण गिलोई का इस्तमाल बुखार के प्रवंधन करने के लिए किया जा सकता है अगर्वेद के विज्ञानिकों के नुसार गिलोई प्लेटनिट काउंट को भी बढ़ाता है और डेंगू बुखार से लेड़ने में भी मदद कर सकता है अगर्वेद के शोदकरताओं का कहना है कि गिलोई के जूस में हाइपो ग्लाइसेमिक गुण होता है यानि ऐसा गुण जो बलड में शुगर की मात्रा को कम करता है इसलिए इसके सेवन से बलड में शुगर की मात्रा कम हो जाती है जिसका फायदा टाइट टूब डायबटीस के मरीजों को हो सकता है या हराब जीवन शाली का ही प्रणाम होता है जिसे रक्त प्रभाव में मौजूद शुगर का उप्योग एनरजी उतपात के लिए प्रभावी रूप से करना मुश्किल हो जाता है लेकिन हमारे बलड शुगर के लेवल पर इसका सिधा प्रभाव पड़ता है अईरवेद के शुद करताओं का कहना है कि गिलोए का जूस शरीर के मेटबॉलिजम को ठीक करता है इसके सेवन से सुजन कम हो जाती है और डाइजेशन भी सही रहता है जिसके कारण पेट के आसपास जमा चर्बी कम हो सकती है और शदिये गुडों की वज़े से गिलोए का उपयोग एक एडेप्टोजैनिक पदार्थ के रूप में किया जाता है जो तनाव को मैनेज कर शरीर की शमता को बढ़ावा दे सकता है ये तनाव के प्रभावों को कंट्रोल कर बार बार खाने की अदत को रोक कर वज़न घटाने में मदद कर सकता है इसलिए जिद्धी पेट वसा से छुटकारा पाने के लिए गिलोए का जूस एक उतकरष्ट उपाए साबित हो सकता है अईरवेद के अनुसार गिलोए का जूस न केवल हेल्थ के लिए फायदेमन माना गया है बल्कि ये तवच्चा और बालों को भी सुन्दर बनाने में मदद कर सकता है अईरवेद के चिकिट्सको के अनुसार गिलोए के जूस में एंटी एजिंग गुण होता है इसकी मदद से चहरे से काले धबो, मुहासो, फाइन लाइन्स और जूरियों से बचा जा सकता है गिलोए के जूस के सेवन से आप निखरी और गिलोइंग तवचा पा सकते हैं इसके लावा ये बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है अगर आप बालों में रेंड्रफ बाल जढ़ने या सिर्की तवचा की अन्ने समस्याओं से जूज रहे हैं तो गिलोए के सेवन से आपकी ये समस्याओं भी दूर हो सकती हैं गिलोए की कुछ डंडियों को लेकर उन्हें एक गिलास पानी में तब तक उबाले जब तक की पानी कम मात्रा में ना रहे जाए उस पर पानी को छान ले और रोजाना उस जूस का सिवन करें गिलोए एक ऐसी ओशदी है जो सच्मुच अम्रित से कम नहीं है इसके अंगिनत फायदे है लेकिन अगर आप गिलोए का उपियोग एक ओशदी के रूप में किसी बिमारी के उपचार के रूप में करना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले एक परमानित आयुर्विदि चिकित्सका परमश अवशलेले